नमस्कार आप सभी को, और आज का ये वीडियो कम्प्लीटली astro vastu के कुछ बहुत ही पावरफुल कॉम्बिनेशंस के बारे में है। और मैं यहाँ पे कुछ कॉम्बिनेशंस, कुछ आपके ही घर के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें, एनर्जीज जो अगर इम्बैलेंस है तो वो कौन से ग्रह को अच्छा करती है, ख़राब करती है, इसको मैं डिस्कस करूँगी। और यहाँ पे मैं पाँच छः या जितनी भी मैं मतलब हो सका यहाँ पे कोशिश करूँगी कि सिंपल वे में आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे मैं दे पाऊँ और उनको आप सुन के और अपने घर की में चीज़ों को चेक करके आप अगर उन एनर्जीज़ को शिफ्ट करते हैं तो नो डाउट आपको बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट्स आएंगे। अगर ये वीडियो सुनने के बाद में ज़बरदस्ती चीज़ों को नहीं छेड़छाड़ी करनी है, अगर ये सिम्टम्स मैच कर, कर रहे हैं आपके साथ में तो ही आपको ये एनर्जीज़ को शिफ्ट करना है। चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो सबसे पहला जो कॉम्बिनेशन होता है वो है चंद्र केतु। अगर चंद्र केतु आपके चार्ट में कहीं एफ्लिक्शन में है तो वो घर के अंदर ड्रेनेज जो है वो कहीं ना कहीं आपकी ख़राब मिलेगी। कहीं ना कहीं बार बार या तो ड्रेनेज में ब्लॉकेज आएगा या पानी कहीं रुक जाएगा, पानी का फ्लो पाइप में ढंग से नहीं हो पाएगा और आपको कहीं ना कहीं उसमें एनर्जी देनी पड़ेगी। अगर ऐसा कुछ है तो आप अपनी घर की ड्रेनेज को ठीक करवाइए। और अगर ये ऐसा होता है तो उसके जो सिम्टम्स हैं वो इस तरीके से, जैसे कि इंसोम्निया हो सकता है, घर के अंदर डिप्रेशन की प्रॉब्लम आ सकती है, मदर को कोई health issues, mental health issues यहाँ पर आ सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपका पेमेंट रिकवरी में काफ़ी डिले हो रही है, आपके कहीं से पेमेंट आने वाले हैं और वो टाइम से नहीं आ पा रहे हैं, तो आप चेक करिए कि आपके घर के अंदर ऐसे कोई बेड हैं जिसके अंदर बहुत स्टोरेज रखा हुआ है क्या। अगर ऐसा है तो आप उन स्टोरेज को वहाँ से खाली करिए उन बेड में से, और आप देखेंगे कि आपकी जो पेमेंट रिकवरी है वो फास्ट हो जाएगी, उसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी। क्योंकि पहले के टाइम पे इस तरीके का कोई कंसेप्ट नहीं होता था बेड के अंदर स्टोरेज रखने का, और ये एक तरीके से एनर्जी ब्लॉक को दिखाता है। इवन अगर आपके घर में आ, आपके बच्चे या आप खुद अगर कोई ऐसी चीज़ से बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं कि आपका माइंड एकदम ब्लॉक है, कोई क्लैरिटी नहीं है, एमलेस हो गई है लाइफ, तो भी आपको स्टोरेज वाले बेड पर नहीं सोना चाहिए। अगर घर में ऐसे स्टोरेज वाले बेड है तो आप उसको प्लीज़ जो है खाली करिए। और इसी तरीके से ये बेड सैटर्न को दिखाता है कहीं ना कहीं, शनि को, और शनि डिप्रेशन और स्लोनेस का कारक ग्रह है। इसी तरीके से अगर आपको लगता है कि काफ़ी समय से आप मेहनत कर रहे हैं लेकिन आपका करियर के अंदर जो प्रोग्रेस आपको मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है, टाइमली आप चीज़ों को प्रोग्रेस नहीं कर पा रहे हैं, तो आप चेक करिए कि आपके घर की स्टेयर्स के नीचे बहुत सारा स्टोरेज है क्या, और वो स्टोरेज में भी काफ़ी फालतू का सामान, पुराना सामान, वायर्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, पुराने टूटे हुए फर्नीचर अगर रखे हुए हैं तो आप उसको प्लीज़ वहाँ से खाली करवाइए। आपको <coughs> सॉरी बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट्स इसमें भी आएंगे, क्योंकि यहाँ पर भी आप कहीं ना कहीं जो स्टेयर्स है वो सैटर्न को दिखाती है, वो दसवां ग्यारहवां भाव है, लाभ भाव है वो, तो कहीं ना कहीं आपको लाभ नहीं हो रहे हैं अपने प्रोफेशन में। और जैसे ही आप इसको क्लीन करेंगे, इस एनर्जी को पॉजिटिव करेंगे, तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको आएंगे। फिर अगर मैं बात करूँ आपके घर के अंदर कुछ पुराने इलेक्ट्रॉनिक्स ख़राब पड़े हैं, वायर्स ख़राब हो गए हैं और कहीं से जल गए हैं, तो ये कहीं ना कहीं राहु और मंगल का नेगेटिव कॉम्बिनेशन है। अगर ऐसा है तो घर के अंदर आ, मतलब बहुत जल्दी जल्दी बहुत लोग बाग अपना मतलब झगड़ा करते रहते हैं, चीख चीख के लड़ते हैं, झगड़ते हैं आपस में, और बहुत सारी उनकी एनर्जी वेस्ट होती है, ड्रेन होती है। अगर ऐसा है तो आप उन चीज़ों को भी ठीक करवाइए। फिर अगर मैं और बताऊं, अगर आपके घर में आपको ऐसा लगता है कि आ, मतलब ज़्यादा टाइम लोग सोते रहते हैं, टाइम से अपना उठ के काम नहीं करते, तो आप चेक करिए कि घर के अंदर एंटर होते ही अगर क्या डाइनिंग टेबल रखी हुई है, तो ये दिखाता है कि इन ऐसे घरों के अंदर ज़्यादातर लोग अपना टाइम जो काम है वो टाइम पे नहीं करते हैं और पूरा दिन वेस्ट कर, करते हैं फालतू की चीज़ों में। तो डाइनिंग टेबल को आप वहाँ से रिमूव करिए। अगर घर के एंटर होते ही डाइनिंग टेबल रखी हुई है तो ही आपको करना है। तो इस तरीके से घर की एनर्जीज, घर की चीज़ें रखी हुई भी बहुत सारे कॉम्बिनेशंस आपके चार्ट का दिखा देती है। जैसे डाइनिंग टेबल भी जो है एंटर करते, ये भी नेगेटिव सैटर्न का कॉम्बिनेशन है। जो वायर है वो पुराने वायर्स, जले हुए वायर्स, उखड़े हुए वायर्स, ये राहु मंगल का नेगेटिव कॉम्बिनेशन है, अंगारक योग बनाता है ये। जैसे ही आप ठीक करेंगे अपने घर के अंदर, ये वास्तु के अंदर, तो वो कहीं ना कहीं एनर्जीज आपके चार्ट के अंदर भी हील होगी और आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स हंड्रेड परसेंट आएंगे। ऐसे ही चंद्र केतु का मैंने नेगेटिव कॉम्बिनेशन बताया। चंद्र राहु का नेगेटिव कॉम्बिनेशन में ये होता है कि इंसान जगह जगह बहुत सारी घर के अंदर स्टोरेज बना लेता है, बेड के नीचे, सोफे के नीचे, आ, मतलब कहीं ऊपर रूफ के ऊपर बहुत सारी स्टोरेज, उनके दिमाग में रहता है कि मैं स्टोरेज यहाँ पे भी बना लेता हूँ, यहाँ पे भी। तो इस तरह की अगर स्टोरेज है तो ये चंद्र राहु का नेगेटिव कॉम्बिनेशन है। ऐसी स्थिति में इंसान को हमेशा भय लगा रहता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ कॉम्बिनेशंस भी बताए हैं, उनकी रेमेडीज भी बताई है। अगर ये सिम्टम्स मैच कर रहे हैं तो आप इसको रिमूव करिए, विद इन 45 डेज या दो महीने में आपको इसके रिजल्ट्स आ जाएंगे। Thank you so much.